निर्माण में लगे मजदूर ने दूसरे मजदूर की तीन वर्ष बीटी के साथ की दरिंदिगी 200 मीटर दूर खून से लगपत पत्थरों की बीच फसी मिली बच्ची पौन सी थाना छेत के गौर रिठोज में निर्माण कारे कर रहे एक मजदूर की तीन वर्ष बच्ची के साथ करीब 45 वर्ष मजदूर दूरा दरंदिगी करने का मामला सामनी आया है पौलिस ने बच्ची खून से लगपत हालत में एक मकान के पीछे पत्थरों के बीच फसी मिली महिजवारदात के बाद आरूपी फरार है बच्ची को गंभीर हालत में गुरुग्राम के नागरिक अस्पताल में एडमेट करवाये गया है वहें इस घटना की सूशना सीन आफ क्राइम वा फिंगरप्रेंट के टी में भी मौके पर पहुची और जाच की शुरुआत कर दी मध्यप्रदेश के पना निवासी कई मजदूर रिठाउस थाड़ी पर अविंदर फोच के मकान में निर्मान कारिका रहे थे गद कुरुवार को एक मजदूर आया था जो उसी मकान में रह रहा था रात को मजदूर की तीन वर्षे बच्ची गायब हो गई शक्रुवार करीब साथ वजे एक मकान के पीछे बच्ची के रोने की आवास सुनी तो ग्रामेडों ने देखा कि बच्ची खूल से लटपत हालत में वहाँ पड़ी है जो पत्थरों के बीच में फसी हुई थी जिसके बाद बच्ची की मिलने की सूशना मजदूरों तक पहुची तो वे मौके पर पहुचे और बच्ची की पहचान की वहीं ग्रामेडों ने पुलिस को इसकी सूशना दी थी पुलिस ने मौके पर पहुच कर बच्ची को कबजे में लेकर गुरु ग्राम के नागरत का स्पताल में एडमिट कर आया बच्ची की हालत गंभीर बतायी चो रही है वही आरोपी की पहचान ठेकेदार ने नहीं की ह पुलिस का कहना की आरोपी की तलाश जारी है झाल जारोपी की तलाश जास जारोपी की हालत ग्राम की शची नहीं है